हम सब जानते हैं कि किसी भी व्यक्ति का नाम, किसी भी जगह का नाम या किसी भी वस्तु का नाम, ये क्या होता है? नाउन। इसे क्या कहा जाता है? नाउन। जैसे मेरा नाम अगर मैं आपसे कहूं आदित्य, तो ये क्या है? आदित्य क्या है? ये एक नाम है, एक व्यक्ति का नाम है, तो ये क्या है? एक नाउन है। तो किसी जगह का नाम, किसी वस्तु का, किसी व्यक्ति का, किसी का भी नाम एक नाउन होता है, ये हम सब जानते हैं। और कोई भी नाम, कोई भी नेम या कोई भी नाउन मैं कह सकता हूं, वो किसी न किसी gender में होता है। कौन कौन से जेंडर्स होते हैं? Masculine, Feminine, Common और neuter. अगर मैं आपसे कहूं चाइल्ड, CHILD, child मतलब बच्चा, ये किस gender में है? या नेबर, पड़ोसी, ये किस gender में है? तो मैं गारंटी से कह सकता हूं आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाएंगे और बता नहीं पाएंगे। तो आज के इस वीडियो में इस टॉपिक को समझ लेते हैं। छोटी सी वीडियो है, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले तो ये जो चार gender हैं, masculine, Feminine, Common और neuter, ये क्या होते हैं? Masculine gender को हिंदी में कहते हैं पुल्लिंग, Feminine gender को स्त्रीलिंग, Common gender को उभयलिंग और neuter gender को नपुंसकलिंग। ये जो masculine gender है ये डिनोट करता है किसी मेल एनिमल को, यानी ये पुरुष जाति का बोध कराता है। एग्जाम्पल के तौर पे बॉय, बॉय मतलब लड़का। जैसे ही कोई कहता है बॉय, ये कैसा नाउन है? ये मेल को डिनोट करता है, तो ये किसमें है? Masculine gender में। मैन, ब्रदर, किंग, पापा, सन, अंकल, ये जितने भी नाउन हैं ये किसे डिनोट कर रहे हैं? किसी मेल को। तो ये सभी नाउन masculine gender में है। एक वर्ड रखता हूं आपके सामने, विजर्ड। विजर्ड किसे कहते हैं? जादूगर को कहते हैं। जादूगर बोला तो आपके दिमाग में तुरंत आता है कि एक आदमी है जो कि जादूगर है, तो मेल को डिनोट कर रहा है ना, तो ये भी masculine gender में है। हाँ, अगर मैं कहूं जादूगरनी, जादूगरनी उसे विच कहते हैं। जादूगरनी बोलते ही दिमाग में आता है कि ये किसी लेडी की बात हो रही है, तो ये कौन सा gender है? Feminine gender. क्योंकि Feminine gender में वो सभी नाउन आते हैं जो कि फीमेल को डिनोट करते हैं, किसी स्त्री का बोध कराते हैं, जैसे girl, woman, sister, queen, mummy, daughter, aunt, ये सभी। तो कुल मिलाकर masculine gender तो किसी मेल एनिमल को डिनोट करता है। एनिमल क्यों कह रहा हूं? क्योंकि इंसान भी तो सामाजिक जानवर है, तो चाहे कोई व्यक्ति हो, कोई जानवर हो, कोई भी हो, अगर वो मेल है तो वो masculine gender में है, जो फीमेल है वो feminine gender में है। Common gender में वो आते हैं जो या तो मेल होते हैं और या फीमेल होते हैं, आइदर ए मेल और अ फीमेल। अगर मैं कहूं चाइल्ड, चाइल्ड मतलब बच्चा। अब बच्चा तो लड़का भी हो सकता है, लड़की भी हो सकती है, तो चाइल्ड कहने से ये पता नहीं लग रहा है कि ये लड़का है या लड़की। तो ये जो वर्ड है चाइल्ड, ये क्या है? एक common gender. इसी तरह से मैं बेबी कह दूं तो पता नहीं लगेगा लड़का है कि लड़की। कैंडिडेट कह दूं तो भी पता नहीं लगेगा कि पुरुष है कि स्त्री। क्लासमेट, स्टूडेंट, पर्सन, इन सभी वर्ड्स में ये नहीं पता लग पा रहा है कि किसी पुरुष की बात हो रही है कि स्त्री की बात हो रही है, इसलिए ये सभी क्या है? common gender में। अच्छा, neuter gender में ऐसे जितने भी नाउन हैं जो कि ना तो मेल को डिनोट करते हैं ना फीमेल का बोध कराते हैं, वो आते हैं। तो एग्जाम्पल्स क्या हो सकते हैं? पेंसिल, पेंसिल ना तो मेल है ना फीमेल है। Plant, pen, bed, kitchen, room, book, mango, ये किसी ना किसी चीज के नाम हैं, यानी कि नाउन है, लेकिन ये ना तो मेल को डिनोट करते हैं ना फीमेल को, तो ये सब क्या है? neuter gender में। अब यहीं पे अगर मैं एक वर्ड आपके सामने रख दूं क्लेवर, और मैं आपसे पूछूं कि किस gender में है, तो जरा सोचिए कि आपका जवाब क्या होना चाहिए। हो सकता है आप मुझसे कहें कि सर चालाक जो है ना तो मेल है ना फीमेल है, ये तो neuter gender में हो सकता है, क्योंकि neuter gender में कौन होते हैं जो ना मेल हो ना फीमेल। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि जो क्लेवर है ये वर्ड क्या नाउन है? क्या ये किसी का नाम है? ये तो क्वालिटी है। जैसे मैं कहूं वो लड़का चालाक है, तो ये उस लड़के की क्वालिटी है। या मैं आपसे कहूं वो लड़की चालाक है, तो यहां पर उस लड़की के बारे में कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन दी गई है, उसकी क्वालिटी के बारे में बताया गया है। तो ये वर्ड किसी का नाम नहीं है, ये नाउन नहीं है, ये क्या है? एडजेक्टिव है। क्योंकि एडजेक्टिव क्या होते हैं? जो किसी व्यक्ति की क्वालिटी के बारे में, उसके बारे में कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन देते हैं। तो कोई व्यक्ति आपको कंफ्यूज कर सकता है, आपके सामने कोई वर्ड रख सकता है और आपको ऐसा वर्ड दे सकता है जो कि ना मेल हो ना फीमेल हो, और आप तुरंत कह देंगे कि ये तो neuter gender है। ऐसा नहीं, पहले आपको सोचना होगा कि ये नाउन है भी या नहीं, क्योंकि gender में कौन होते हैं? नाउन, ना कि एडजेक्टिव या एडवर्ब या कोई भी और। तो ये बात तो आपको क्लियर हो गई कि masculine gender में वो नाउन आते हैं जो मेल को डिनोट करते हैं, Feminine gender में वो जो फीमेल को, और common gender में वो जो या तो मेल को या फीमेल को, और neuter gender में वो जो न मेल को न फीमेल को, यानी कुल मिला के वो निर्जीव वस्तुओं की बात होती है, नॉन लिविंग। अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं। मैं आपको ये भी बता दूं कि कुछ ऐसे ऑब्जेक्ट होते हैं जिन्हें लिविंग बीइंग्स की तरह ट्रीट किया जाता है, वैसे वो लिविंग होते नहीं है। जैसे अगर हम बात करें सूरज की, सूरज को हम सन कहते हैं। सूरज क्या है? सूरज एक ग्रह का नाम है, एक प्लेनेट का नाम है। तो प्लेनेट जो है वो ना तो कोई मेल है ना कोई फीमेल है। मैं यहाँ पर सूर्य भगवान की बात नहीं कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं एक प्लेनेट की। लेकिन इंग्लिश का एक सॉन्ग है, the sun has got his hat on and he is coming out today, now will all be happy. इस सॉन्ग में देखिए पहली लाइन क्या बोली, the sun has got his hat on, सूरज ने अपनी टोपी पहन ली है।
इसका तो यही मतलब है कि सूरज को, जो प्लेनेट को एक लिविंग बीइंग, एक सजीव की तरह पर्सोनिफाई किया जा रहा है। पर्सोनिफाई मतलब क्या होता है? किसी निर्जीव को, किसी नॉन लिविंग को लिविंग की तरह दिखाना, यानी उसको लिविंग की तरह सिंबलाइज करना। जैसे मैं बात करूं कि एक सेंटेंस है, India is a country, she is very rich in culture. India एक कंट्री है, वो कल्चर में बहुत रिच है। इंडिया के लिए यहां पर she pronoun का यूज क्यों किया गया? क्योंकि इंडिया को क्या ट्रीट किया गया? As a female. हालांकि यहां पर शी की जगह पे इट का भी यूज किया जा सकता है, क्योंकि इंडिया तो एक कंट्री का नाम है। आप इसे लिविंग बीइंग की तरह कैसे ट्रीट कर सकते हैं? लेकिन ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं ब्रिटिश इंग्लिश में जहां पर इंडिया को as a country female personify किया जाता है। अब देखिए किस तरह से नाउन्स को masculine से Feminine बनाया जाता है। कई masculine वर्ड्स ऐसे होते हैं जिनके एंड में ESS या INE का यूज करके उनको Feminine बनाया जाता है। जैसे लायन, लायन मतलब शेर, शेरनी को क्या कहते हैं? लायनेस। एक्टर, एक्टर का Feminine क्या होता है? एक्ट्रेस। प्रिंस का प्रिंसेस, टाइगर का टाइग्रेस, वेटर का वेट्रेस, हीरो का हीरोइन। तो यहाँ पर ESS लगा दिया या INE लगा दिया, ऐसा कोई स्टैंडर्ड रूल नहीं है कि इस वर्ड के साथ ही ESS लगेगा या INE ही लगेगा। ये तो एक्चुअल में आपको याद करना पड़ेगा। कुछ ऐसे masculine वर्ड्स भी होते हैं जिनके लिए Feminine वर्ड बिल्कुल ही डिफरेंट होता है। जैसे बॉय, लड़के को बॉय कहते हैं तो लड़की को गर्ल कहते हैं। ब्रदर का सिस्टर, हस्बैंड का वाइफ। कोई बैचलर हो यानी कुंवारा हो तो कुंवारी लड़की के लिए क्या कहते हैं? स्पिंस्टर। घोड़े को हॉर्स कहते हैं, घोड़ी को क्या कहते हैं? मेयर। बैल को बुल कहते हैं तो गाय को काउ कहते हैं। कॉक किसे कहते हैं? मुर्गे को। और हैन किसे कहते हैं? मुर्गी को। नेफ्यू किसे कहते हैं? भतीजे या भांजे को। और नीस किसे कहते हैं? भतीजी या भांजी को। सर का मैडम, सन का डॉटर, फादर का मदर, ग्रैंडफादर का ग्रैंड मदर, लैंडलॉर्ड का लैंडलेडी। लैंडलॉर्ड मतलब क्या होता है? मकान मालिक। तो मकान मालकिन को क्या कहते हैं? लैंडलेडी कहते हैं। पीकॉक मोर, पीहेन मोरनी। अच्छा, मैंने आपको शुरुआत में दो वर्ड दिए थे, चाइल्ड और नेबर। चाइल्ड का तो आपको पता लग गया कि ये मेल भी हो सकता है, फीमेल भी हो सकता है, तो ये किस gender में कहलाएगा? Common gender में। उसी तरह से नेबर, नेबर मतलब पड़ोसी, एक लड़का भी हो सकता है, लड़की भी हो सकती है, यानी पुरुष भी हो सकता है, स्त्री भी हो सकती है। तो यानी कि ये नाउन भी किस gender में कहलाएगा? Common gender में। आज के इस वीडियो में जो भी मैंने कवर किया है इसको मैंने एक आर्टिकल में आपके लिए लिख दिया है, उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी है। और अगर आप मेरी वेबसाइट spokenenglish.guru में जाएंगे तो आप ब्लॉग में grammar एंड स्पोकन टॉपिक्स में भी इस आर्टिकल को पढ़ सकते हैं। उम्मीद है आज के इस वीडियो से आपने gender टॉपिक को तो अच्छे से समझ लिया है। अब मैं आपके सामने रखता हूं दो वर्ड। एक वर्ड है कजन।
और एक वर्ड है होप, होप यानी उम्मीद। और कज़न आप जानते हैं अपने भाई या बहन को, चचेरा या ममेरा भाई बहन को आप कज़न कहते हैं। तो कज़न और होप ये दो वर्ड्स किस gender से हैं? ये masculine है, Feminine है, कॉमन है या neuter? सोच समझ के इस वीडियो के कमेंट्स में आप जरूर लिखिएगा। फिलहाल आज के लिए यहीं तक। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में एक नए टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching.